News room live sponsored by Momo Magic Cafe, beside old Pawar gas Godam, Jaisalmer house, Bara, Rewa.
नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। आज Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान दिल्ली दौरे पर हैं और इस दौरान वह बी जे पी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा से सबसे पहले मुलाकात करेंगे। उसके बाद अन्य लोगों से भी मुलाकात का उनका पूरा शेड्यूल है। बता दें कि जे पी नड्डा से दूसरी बार मुख्यमंत्री मुलाकात कर रहे हैं। दो माह में दूसरी बार ये मुलाकात हुई है। पहले एक अगस्त को उनकी मुलाकात हुई थी और ये भी बताया जा रहा है कि Madhya Pradesh में सात अक्टूबर तक चलने वाले सुराज अभियान की जानकारी मुख्यमंत्री राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा को देने वाले हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन और राज, राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी से भी वह मुलाकात करेंगे और केंद्रीय बिजली व नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह से भी उनकी मुलाकात होगी। Madhya Pradesh में Madhya Pradesh के मुद्दों पर उनसे चर्चा करेंगे और इसके अलावा देर शाम उनकी सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता के साथ भी बैठक होने वाली है। तो सबसे पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा से मुलाकात होगी, उसके बाद केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और उसके बाद आर के सिंह से Madhya Pradesh के मुद्दों पर चर्चा की जाएगी और फिर अंत में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से उनकी चर्चा होगी। ओ बी सी आरक्षण इस चर्चा का मुख्य मुद्दा है। सॉलिसिटर जनरल से मिलने का ओ बी सी आरक्षण को लेकर चर्चा की जाएगी। काफ़ी लंबे समय से ओ बी सी आरक्षण Madhya Pradesh में ये जो पूरा मामला है वो अटका हुआ है। अगली सुनवाई तीस सितंबर को होनी है। लगातार जो है डेट्स बढ़ती जा रही हैं आगे, तो इसको लेकर Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज आ, बात करने वाले हैं, उनसे चर्चा करने वाले हैं सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से। तो दिल्ली दौरे पर हैं Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। बढ़ते हैं प्रदेश की दूसरी बड़ी खबर की ओर। शिक्षक को छात्र या छात्राओं के भविष्य के भविष्य के निर्माता के रूप में देखा जाता है। सही और गलत की सीख एक शिक्षक सिखाता है, लेकिन कुछ ऐसे भी शिक्षक हैं जो इनकी गरिमा को शर्मसार करते हैं, गरिमा को कलंकित करते हैं। मामला शाजापुर से सामने आया है, जहां पर एक सरकारी स्कूल के टीचर ने, छियालीस वर्ष के एक शिक्षक ने अपनी छात्रा के साथ अश्लील हरकत की, अश्लील मैसेज भेजे और शिक्षक की जो गरिमा है उसको कलंकित किया। ये सरकारी स्कूल में पढ़ने वाली छात्रा ने बताया है कि जो उसके टीचर हैं वो उसे अश्लील मैसेज करते हैं, अलग से कमरे में ले जाकर उसके साथ अश्लील हरकत की, प्यार भरे मैसेज भेजना और प्यार का इजहार करने की जबरन कोशिश करना, ये तमाम हरकत टीचर द्वारा की गई है। और काफ़ी सहने के बाद जो छात्रा है उसने अपने परिजनों को इस पूरे मामले की जानकारी दी, अपने शिक्षक के बारे में बताया और फिर पुलिस द्वारा रिपोर्ट लिखी गई और शिक्षक के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। ये अध्यापक जो है वो छात्रा को प्रैक्टिकल में कम नंबर और फेल करने की भी धमकी दिया करता था, जिससे जो छात्रा है वो डरी रहती थी और उसे रोज़ाना व्हाट्सएप में अश्लील मैसेज और प्यार का इजहार करने की जबरन जबरन कोशिश करता था और डराया धमकाया करता था। जिसके बाद छात्रा ने हिम्मत की, अपने परिजनों को इस बारे में जानकारी दी और परिजनों ने को जब ये जानकारी हुई तब उन्होंने पुलिस को इस बात की जानकारी दी। रिपोर्ट दर्ज करवाई गई और शिक्षक के खिलाफ पॉक्सो समेत जो संबंधित धाराएं हैं उनके तहत अपराध पंजीबद्ध किया। ऐसे शिक्षक जो इस तरह की हरकतें करते हैं, शिक्षक की गरिमा, एक शिक्षक सही और गलत के बीच में फ़र्क बताता है, वो फ़र्क उस फ़र्क को बताने का जो जिससे सीख मिलती है छात्र छात्राओं को, उसको ये कलंकित करते हैं। और इस तरह के मामले पहले भी उजागर हो चुके हैं। Madhya Pradesh से ही हाल ही में शिक्षक दिवस मनाया गया है और उसके बाद इस तरह के मामले शर्मसार करते हैं। बढ़ते हैं तीसरी बड़ी खबर की ओर, जो कि बुरहानपुर से है। बुरहानपुर जिला अस्पताल से एक ऐसी तस्वीर सामने आई जो बेहद दर्दनाक है और शर्मसार करती है। तीन महीने से यहाँ पर एक मरीज भर्ती था, जिसे भर्ती करवाने के बाद उसके परिजन वापस लौटकर अस्पताल नहीं आए। पैर फ्रैक्चर होने के बाद उसे भर्ती कराया गया था और मंगलवार की सुबह युवक की मौत हो गई। मौत होने के बाद शव को मर्चुरी में रखने के बजाय अस्पताल प्रबंधन द्वारा शव को सेकेंड फ्लोर पर लावारिस हालत में छोड़ दिया गया। और इस दौरान कुछ समय बाद जब देखा गया तो शव के चेहरे के पास और आंखों के नीचे शव को चींटियां खा चुकी थी। ये तस्वीर जब सामने आई, बेहद दर्दनाक और अस्पताल प्रबंधन पर कई सवाल खड़े होते हैं। इस दौरान शव के चेहरे और आंखों के पास कुछ हिस्सा चींटियों ने खा लिया था और मामला सामने आने के बाद अपर कलेक्टर शैलेंद्र सिंह सोलंकी ने जांच की, जिला अस्पताल वह पहुंचे और कलेक्टर प्रवीण सिंह ने सिविल सर्जन और आर एम ओ को नोटिस भी जारी कर दिया है। कार्रवाई करने की बात कही है, जो जिम्मेदार होगा इस चीज़ का उसे उस पर कार्रवाई की जाएगी। जिला अस्पताल में करीब तीन महीने पहले ये युवक भर्ती हुआ था। यहाँ पर नौ नौ बजे सुबह, मंगलवार को सुबह नौ बजे युवक की मौत हो गई। अस्पताल प्रबंधन ने युवक की देख रेख की, एक अच्छा भी काम ये किया, जब परिजन वापस लौट कर नहीं आए तो एक लंबा समय था जब अस्पताल प्रबंधन ने इस युवक की देख रेख की। लेकिन जो दूसरी लापरवाही अस्पताल प्रबंधन की ये उजागर हुई कि मर्चुरी में रखने के बजाय लावारिस हालत में सेकेंड फ्लोर में शव को छोड़ देना, ये एक लापरवाही अस्पताल प्रबंधन की, जिसके कारण ये तस्वीर सामने आई, जिसके कारण युवक की शव को चींटियों ने खा लिया। तो बेहद दर्दनाक तस्वीर बुरहानपुर जिला अस्पताल से।
सामने आई है। बढ़ते हैं प्रदेश की चौथी बड़ी खबर की ओर। Madhya Pradesh में पर्यावरण संरक्षण के प्रति युवाओं को जागरूक करने के लिए उच्च शिक्षा विभाग ने एक नई पहल शुरू करने का फैसला किया है। कॉलेज स्टूडेंट्स को अब एक पौधा लगाना अनिवार्य होगा। पौधा लगाने के छात्रों को नंबर भी मिलेंगे। नई शिक्षा नीति के तहत उच्च शिक्षा विभाग ने योजना को तैयार किया है और उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव का कहना है कि युवाओं को पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक करने की पहल की जा रही है और प्रदेश भर के सभी कॉलेजों में अब छात्र छात्राओं को एक पेड़ लगाना जरूरी होगा। छात्र छात्राओं को पेड़ लगाने की सारी जानकारी कॉलेज प्रबंधन को देनी होगी। पेड़ के रखरखाव, देखरेख और के आधार पर ही छात्र छात्राओं को नंबर दिए जाएंगे। पर्यावरण को बचाने की दिशा में छात्र छात्राएं अपना योगदान दें, ऐसी अपील भी की गई है। उच्च शिक्षा विभाग पेड़ लगाने पर ही छात्र छात्राओं को डिग्री या डिप्लोमा देगा। नए शिक्षा सत्र से पेड़ लगाने की योजना छात्र छात्राओं के लिए कॉलेज में लागू कर दी जाएगी और पेड़ न लगाने पर, पेड़ों की सही देखरेख न करने पर छात्र छात्राओं के मार्क्स भी काटने की तैयारी की जा रही है। तो पर्यावरण संरक्षण के प्रति युवाओं को जागरूक करने, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने के लिए उच्च शिक्षा विभाग ने एक नई पहल शुरू की है। प्रदेश की आज की चार बड़ी खबरें। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya Times. बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Momo Magic Cafe, beside Old Pawar Gas Godam, Jaisalmer House, Bara, Rewa.